तो इस वाले क्वेश्चन को प्यारे बच्चों देखो, ये एक अच्छा सा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को हम लोग ट्राई करते हैं, सॉल्व करते हैं। तो इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है देखो, उसको ये कहा जा रहा है कि half life जो है, half life एक रेडियो एक्टिविटी सैंपल है, उसका 50 days यहाँ दिया हुआ है, ठीक है। तो अगर अपने पास कोई ये रेडियो एक्टिव सैंपल है तो उसका half life दिया हुआ है। अब कहता है T2 time बाद, जब टाइम T2 है तो 2/3 DK हो चुका है, ठीक है, DK हो चुका है कितना, 2/3। तो रिमेनिंग कितना है, तो ये रिमेनिंग जो है बचा हुआ कितना है ये मुझे निकालने की ज़रूरत पड़ती है। तो बचा हुआ है, मान लो फर्स्ट केस में N2 बचा हुआ है, तो N2 is equal to N0 minus जो DK हुआ है 2/3 ऑफ N0 का DK हो चुका है। तो ये जो T2 time बाद जो है वो N0/3 बचा हुआ है। बात समझ में आ गया। अब इसी तरह से सिमिलरली टाइम T1 बाद 1/3 जो है अगेन जो है तुम देखोगे अगेन तो N1 बचा हुआ कितने टाइम बाद, T1 time बाद। तो T1 time N0 minus N0/3 जो DK हुआ उसको घटा दोगे तो बचा हुआ आ जाएगा, मतलब 2N0/3 time T1 बाद बचा हुआ है और टाइम T2 बाद ये बचा हुआ है। तो ये कहता है T2 minus T1 का डिफरेंस निकालो। तो देखो T2 minus T1 का अगर तुम डिफरेंस देखोगे यहाँ से, तो डिफरेंस निकालने के लिए अपने पास फार्मूला जो बचा हुआ formula n is equal to N0 और 1/2 यहाँ से टाइम t time बाद जो n बचा हुआ और half life t, इसको मुझे दो बार अप्लाई कर देना है, तो ये प्रॉब्लम हो जाएगा दोनों केस के लिए। उसके बाद इंटरवल अपना वहाँ से हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। तो चलो इसको दो बार हम लोग लगा ही देते हैं। तो अगर मैं इसको दो बार, ये क्वेश्चन को मैं दो बार लगाता हूँ, तो फर्स्ट टाइम अगर मैं लगाया यहाँ से तो N2 is equal to यहाँ से N0 और 1/2 और small t upon capital T। तो इसको मैं लगाता हूँ तो N2 की वैल्यू कितना है, N0/3 और यहाँ से N0 आ जाएगा और 1/2 और टाइम T2 और half life यहाँ 50, ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट। इसी तरह से जो बचा हुआ है वो दूसरे के लिए लगाता हूँ तो 2N0/3 2N0/3 और N0 और यहाँ से 1/2 और टाइम T1/50, half life देख लेना 50 दिया था ना half life, एक बार चेक कर लेना प्यारे बच्चों, हाँ 50 था। तो अब इन दोनों इक्वेशन से N0 की वो N0/3 को मैं इक्वेट कर दूं फ्रॉम these two equation, ठीक है। N0/3 की वैल्यू निकाल के मैं इक्वेट कर देता हूँ, तो N0/3 की वैल्यू से N0 1/2 T2 upon 50 बराबर होगा N0 upon 2, ठीक है, 1/2 यहाँ से T1 upon 50। हमने क्या किया, N0/3 और N0/3 को दोनों साइड इक्वेट कर दिया, तो यहाँ से N0 N0 खत्म हो जाएगा और यहाँ से तुम्हें जो मिलेगा यहाँ से 1/2 की पावर यहाँ से T2 upon 50 और यहाँ से 1/2 इधर यहाँ पे N0 खत्म हो गया तो 1/2 और 1/2 मतलब 1 प्लस यहाँ से T1 upon 50, मतलब यहाँ से 1/2 की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी 50 प्लस T1 upon 50। और मैं इन दोनों इक्वेशन को यहाँ से इक्वेट कर दूँ तो T2 by 50 की जो वैल्यू आ जाएगी यहाँ से 50 प्लस T1 upon 50 आ जाएगा। तो 50 यहाँ से ख़त्म हो गया तो T2 minus T1 is equal to 50 days, मतलब 50 दिन बाद ऐसा होगा, ठीक है, ये सिचुएशन होगा। मतलब ये है अपना प्यारा सा जो बी ऑप्शन है वो सही हो जाता है। तो I hope कि आपको मज़ा आ गया होगा।